नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग now में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, दिल्ली के भ्रष्टाचारी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से बहुत बड़ा झटका लगा है। सुप्रीम कोर्ट से केजरीवाल को आज कोई राहत नहीं मिली है। केजरीवाल की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट में आज सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा कि अभी वक्त नहीं है, सीधी अगली सुनवाई की तारीख सामने आ गई है। केजरीवाल के वकील की कोई दलील काम नहीं आई और सुप्रीम कोर्ट ने इस पूरे मामले में अगली तारीख जो है वो 29 अप्रैल की फिक्स कर दी है। तो वहीं दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट ने ED को नोटिस जारी किया है और जवाब 24 अप्रैल से पहले दाखिल करने को लेकर कहा गया है। तो आज बहुत बड़ा झटका अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से लगा है। क्या कुछ सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ बताएंगे आपको। मेरे साथ जुड़े हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. क्या कुछ हुआ आज सुप्रीम कोर्ट में?
सुप्रीम कोर्ट में आज तय हो गया कि भाई 24 अप्रैल तक कोई राहत नहीं है इनको। सुप्रीम कोर्ट ये पहुंचे थे दिल्ली हाई कोर्ट के जजमेंट के खिलाफ, और ये दिल्ली हाई कोर्ट में क्यों गए थे? क्योंकि इनको इमीडिएट रिलीज चाहिए, इमीडिएट, कि भाई ये जेल, ये समन ही गड़बड़ है और ये जो पूरा का पूरा जो गिरफ्तारी की जो प्रक्रिया की गई है वो इलीगल है, ये सारी चीज़ें। और my Lord immediately सुनिए और हमारे तिहाड़ी केजरीवाल को बाहर निकालिए। हाई कोर्ट से नहीं मिली कोई राहत। आज सुप्रीम कोर्ट में मनु सिंघवी साहब पहुंचे और शुरुआत में ही कहा कि हम कुछ ऐसी चीजें लेकर के आए हैं to shock the conscience of the court, कि बिल्कुल कोर्ट के अंतरात्मा हिला देने वाली बातें जो है हम लेकर के आए हैं। जज ने कहा आप शांत रहो, ये सब जो है बाद में आप बताना, ये आर्गुमेंट जो है वो डिस्कशन के लिए रखना आगे। अभी मैं नोटिस जारी कर रहा हूं, हम लास्ट वीक ऑफ अप्रैल मिलेंगे और तब तक ED को समय देते हैं कि भाई वो अपना जवाब, क्योंकि आपने पिटीशन दिया है तो ED भी तो की भी सुनवाई होगी, तो ED जब जवाब दायर करेगा आपके पॉइंट बाय पॉइंट, आपने जो एप्लीकेशन दिया है तो पॉइंट बाय पॉइंट उसको रिबटल भी तो चाहिए, तो उसके लिए समय तय किया गया। लेकिन जैसे ही सुना अभिषेक मनु सिंघवी ने कि अप्रैल का लास्ट वीक, ये तो काफी देर हो जाएगा,
ये तो काफी लंबा वक्त है, 29 तारीख तय की गई है।
तो उन्होंने कहा कि भाई हमें जो है 18 तारीख को दे दीजिए, 19 तारीख को दे दीजिए। जज साहब ने कहा कि नहीं, हम ये काम नहीं कर सकते हैं। फिर उन्होंने कहा कि नहीं नहीं देखिए my Lord, हमें जो है गिरफ्तार कैंपेन से रोकने के लिए किया गया है, इसके ना, इसका नाम जो आईसीआईआर जो फाइल किया है ED ने उसमें भी नहीं है, चार्जशीट में भी नहीं है, हमें प्रचार के लिए रोका जा रहा है। तो जज साहब जस्टिस खन्ना ने कहा कि ये सब चीज़ें बाद में आप कहिएगा, अभी जो है मैं तो बोला कि फिर कम से कम समय थोड़ा कम दीजिए, हमारा जो वो आदमी जो है वो जेल के अंदर है। तो जज साहब ने कहा कि नहीं, ये लेटेस्ट हम दे सकते हैं। मतलब धीरे धीरे कोर्ट, मनु सिंघवी साहब वैसे उस तरह के वकील हैं जो जब चाहे डेट ले लें, जब चाहे दबाव दे करके जो है अपने हिसाब से सब कुछ तय करवा लेते हैं। अभी तक तो यही देखा गया है। लेकिन अब ये जो बेरुखी है कोर्ट की तरफ से, ये सिग्नल है, ये सिग्नल इस बात को लेकर के है कि इनफ is enough. ये रोज हर दिन जो है ये आम आदमी पार्टी वाले पहुंच जाते हैं कोर्ट, कभी इस चीज़ को लेके कभी उस चीज़ को लेकर के। यही कारण है, आप देखिए कि किस तरीके से कोई रिलीफ नहीं मिला अरविंद केजरीवाल के एक और चट्टे बट्टे को, अमानतुल्लाह खान को। वहाँ भी सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि भाई कोई इस तरह का हम आपको इंटरिम रिलीफ नहीं देने वाले हैं, कोई बेल नहीं देने वाले हैं, आपके पास कानून है, कानून के तहत वो काम करेंगे। आपके खिलाफ अगर उनके पास सबूत है, जानकारी है और वो बन पड़ता है कि वो आपको गिरफ्तार कर लेंगे, तो ED को गिरफ्तारी की जो है वो पूरी तरीके से छूट है।
लेकिन आज 15 तारीख है, 29 अप्रैल को अगली सुनवाई होगी। ये तो काफी लंबा वक्त बीत जाएगा, चुनाव भी शुरू हो जाएंगे और चुनाव प्रचार की इजाजत मांग रहे थे केजरीवाल।
भाई चुनाव प्रचार की इजाजत कहां से मिलेगी? दिल्ली हाईकोर्ट ने तो साफ साफ कह दिया अपने जजमेंट में। दिल्ली हाईकोर्ट ने क्या कहा कि भाई हमको कोई मतलब नहीं है, कोर्ट को इस बात से कोई लेना देना ही नहीं है कि चुनाव कब है, इलेक्शन कब है, कैंपेन कब करोगे। ये हमारे सामने, हमारे सामने लीगल पॉइंट है, आपके खिलाफ सबूत है, आपके खिलाफ बयान है, और ED ने जो सारी प्रक्रियाएं जो की है वो बिल्कुल कानून के मुताबिक है। हम, हम आपको कोई स्पेशल ट्रीटमेंट इस चीज़ के लिए नहीं दे सकते कि आप एक चीफ मिनिस्टर हैं। तो आप देखिए कि एक बहुत बड़ा झटका जो है अरविंद केजरीवाल को आज सुप्रीम कोर्ट से मिला। कहाँ ये लोगों को लग रहा था, देखिए टेलीविजन चैनल पे घूम घूम के कह रहे थे, अभी चार पांच दिनों से क्या चल रहा था कि देखिए दिल्ली हाईकोर्ट ने तो संजय सिंह को भी बेल नहीं दिया था, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में हमारी सुनवाई हो गई, फौरन रिहा कर दिया गया। ये पिछले एक सप्ताह से आम आदमी पार्टी वाले हर चैनलों पे जाकर के वो यही प्रपंच, यही प्रोपेगेंडा कर रहे थे कि सुप्रीम कोर्ट में गए और हमें जो है रिलीफ मिल जाएगी। कोई रिलीफ मिला? नहीं मिला। क्यों? इसका कारण ये है कि आप देखिए जिस तरह से वो बोलना शुरू भी नहीं किए कि जज साहब ने मना कर दिया कि ये सारी चीज़ें जो है बाद में
जी बिल्कुल, ये साफ दिखाता है कि कोई वीवीआईपी ट्रीटमेंट नहीं दिया गया और इसका रोना भगवंत मान भी रोते नजर आए। अभी बस कुछ ही घंटे पहले भगवंत मान और केजरीवाल की भी तिहाड़ जेल में मुलाकात हुई 30 मिनट तक। जब वो बाहर आए, मीडिया से बातचीत की, तो वो कह रहे हैं कि क्रिमिनल की तरह केजरीवाल के साथ बिहेव किया जा रहा है, बड़ा अत्याचार हो रहा है।
देखिए ये कॉमेडियन है, एक्टर बड़ा बढ़िया है, वो था और संदीप पाठक भी साथ में था, दोनों तोते की तरह बोल रहे थे कि जब हम लोग मिले तो उन्होंने कुछ अपने बारे में नहीं कहा। उन्होंने कहा कि बिजली फ्री मिल रही है या नहीं मिल रही है, लोगों को जो है सुविधाएं मिल रही है नहीं मिल रही है, महिलाओं को बस का जो फ्री टिकट जो है वो, ये तमाशा कर रहे हो। ये दिल्ली प्रिजन एक्ट है, ये अरविंद केजरीवाल की सरकार ने इस कानून को पास किया है। तिहाड़ जेल दिल्ली सरकार के अंतर्गत आता है। ये दिल्ली प्रिजन एक्ट इसी केजरीवाल ने पास किया। किस तरीके से क्या कानून क्या नियम होगा ये सब केजरीवाल ने खुद बनाए हैं और आप कानून को नहीं मानेंगे? वहां जाकर के रो रहे हो, ड्रामा कर रहे हो, भाई हमें टेररिस्ट की तरह ट्रीट किया जा रहा है, टेररिस्ट की तरह ट्रीट किया जा रहा है, कानून को तोड़ा जा रहा है, आपको टॉर्चर किया जा रहा है, आपको पीटा जा रहा है, आपको खाना नहीं दिया जा रहा है।
वो कह रहे हैं कि जो हार्डकोर क्रिमिनल के साथ बिहेव नहीं किया जाता वो केजरीवाल के साथ किया जाता
अरे बाबा, तो उसके लिए कोर्ट तो है, आप जाइए। इतने सारे मानवाधिकार के लोगों को तुमने पाल रखे हैं, खुद तुम एनजीओ वाले झोला छाप यही राजनीति करते करते तुम यहां तक पहुंचे हो। इतने सारे मानवाधिकार एनजीओ को तुम जानते हो, जाकर के कोर्ट में जाकर के आप फायर किए, आपको केस करना चाहिए। मनु सिंह साहब को कहे कि माय लॉर्ड वहां जेल से बाहर निकालिए, वहां उसको आतंकवादी की तरह ट्रीट किया जा रहा है। भाई क्या किया जाए, आरती उतारी जाए? ये तमाशा ये लोग इस तरीके से ड्रामा कर रहे। सही सही बात बताओ कि संदीप पाठक और तुम वहां गए थे किस लिए, क्या मीटिंग के पीछे की कहानी क्या है, ये सच्चाई बताओ। तो वो कह रहे कि बीच में जाला था तो हम चेहरा नहीं देख पाए, और यहां आकर के आप भाषण दोनों, एक दिल्ली के लिए बोला, एक दूसरे, जैसे तोता रटा हुआ होता है ना, जैसे मनीष सिसोदिया, क्योंकि मैं इसलिए मैं कह रहा हूं ये इतने शातिर लोग हैं। मनीष सिसोदिया को जब सीबीआई ने पहली बार बुलाया था तो जैसे ही वो बाहर निकले तो उनको मीडिया वालों ने घेर लिया। मीडिया वालों ने घेर लिया तो अचानक से आम आदमी पार्टी का एक व्यक्ति आता है और मनीष सिसोदिया के हाथ में इस तरह से एक चिट दे देता है, यू रिमेंबर दैट. और उसके बाद जब वो उसको चिट मिलती है तो वो चिट देख करके वो बोल रहा है कि सीबीआई वालों ने हमें कहा कि बीजेपी ज्वाइन कर लो, नहीं तो तुमको गिरफ्तार कर लिया जाएगा, लेकिन हम लोग टूटने वाले में से नहीं है। सही सही बताओ कि वहाँ तुम्हारी बातचीत हो रही थी, ये परमिशन लेने के लिए गए थे, ये बातचीत करने के लिए गए थे कि जो इलेक्शन में जो पैसे खर्च हो रहे हैं वहाँ कहाँ कैसे क्या कब होगा, या उसकी बातचीत करने गए थे, या फिर ये कि पंजाब के तमाम राज्यसभा के सांसद वो केजरीवाल के गिरफ्तारी के प्रोटेस्ट में सामने नहीं आ रहे हैं, इसलिए तुमको डांटने के लिए बुलाया गया था, तुमसे इस्तीफा लेने के लिए बुलाया गया था, क्योंकि जिस तरीके से इसने कैमरे के सामने ड्रामा किया और जिस हिसाब से, जिस अंदाज से जो रिपोर्टर्स बता रहे हैं कि मीडिया से बात करने के बाद जो बॉडी लैंग्वेज जो थी वो बिल्कुल ही बदली बदली सी भगवंत मान की। तो ये बहुत सारी चीज़ें हैं, ये लोग हर दिन तमाशा करते हैं। एक मुख्यमंत्री आकर के ये कह रहा है कि उसके ही जेल में, उसके ही सरकार के अंदर, उसके ही मुख्यमंत्री को टॉर्चर किया जा रहा है, आतंकवादियों की तरह बर्ताव किया जा रहा है। इससे हास्यास्पद बात कुछ नहीं हो सकती।
जी धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो अरविंद केजरीवाल को सुप्रीम कोर्ट से बड़ा झटका लगा है। अगली सुनवाई अब 29 अप्रैल को होगी। तो वहीं बस कुछ ही घंटों के बाद दिल्ली के Rouse Avenue Court में भी अहम सुनवाई होगी, क्योंकि आज अरविंद केजरीवाल की न्यायिक हिरासत भी खत्म हो रही है। और जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट से झटका लगा है, एक के बाद एक जांच एजेंसियों के पास सबूत इकट्ठा हो रहे हैं, उससे साफ है कि अरविंद केजरीवाल को दिल्ली के Rouse Avenue Court से भी बहुत बड़ा झटका लगेगा और एक बार फिर से न्यायिक हिरासत बढ़ा दी जाएगी। इस पे भी आपको अपडेट बताएंगे। देखते रहिए capital TV. कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital tv.